हेलो एवरीवन, आज बेटा हम स्टार्ट करने जा रहे हैं comparative political system UK and USA का फर्स्ट चैप्टर। चैप्टर है comparative government and politics, meaning, scope and utility. इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हम इसमें जो वर्ड्स आ रहे हैं, न्यू वर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। दस बारह न्यू वर्ड्स वगैरह है, अगर वो आपको समझ में अच्छी तरह आ गए तो आपको पूरी बुक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। सो फर्स्ट वीडियो में हम जो है इसके जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वो देखेंगे, then by one by one जो है इस प्लेलिस्ट में सारी वीडियो अपलोड्स होगी। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। वर्ड्स आ रहे हैं एनालिटिकल स्टडी क्या होता है, एम्पेरिकल स्टडी, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स जो बुक का नाम भी है, infrastructure, formal informal structure, developing society, interdisciplinary methods of studies, ठीक है, हॉरिजॉन्टल क्या है, वर्टिकल क्या है, एंड पॉलिटिकल कल्चर क्या होता है, सोशलाइजेशन क्या होता है, ब्यूरोक्रेसी, ऐसे न काफ़ी जो न्यू वर्ड्स आ रहे हैं उसको हम वन बाय वन समझने की पहले कोशिश करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल है वर्ड्स के, क्योंकि कंपैरेटिव जो पॉलिटिक्स है वो हमेशा बार बार ये बात करती है कि छः जो है एनालिटिकल स्टडी पर फोकस करती है। तो एनालिटिकल स्टडी होता क्या है? एनालिटिकली पहले तो ये बात होती है कि विश्लेषणात्मक करना, किसी चीज़ का कंपैरिजन करना, और ये नहीं कि वो भी देखना कि थ्योरी ऐसी है। मान लो कि बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में या पाकिस्तान में डेमोक्रेसी उसके कॉन्स्टिट्यूशन में है, थ्योरी में है, ठीक है, लिखा हुआ है, लेकिन क्या सचमुच में ही जब कंपैरेटिव स्टूडेंट का स्टडी करेगा, देखेगा कि सचमुच में वहाँ पर डेमोक्रेसी लागू होती है या नहीं होती। अगर नहीं हो रही प्रैक्टिकल में, ग्राउंड लेवल में, तो क्यों नहीं हो रही, ठीक है। इंडिया में डेमोक्रेसी कामयाब चल रही है, लेकिन हमारे पड़ोसी देशों में क्यों नहीं चल रही? तो वो इस चीज़ को, रीज़न को ढूंढेगा, प्रैक्टिकल देखेगा। जस्ट ओनली ये नहीं कि उसका कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लिया तो वो बिलीव कर लेगा, उसे एनालिटिकली करेगा, ठीक है, विश्लेषण करेगा, प्रैक्टिकल देखेगा, नॉट थ्योरी को फोकस करेगा। सेकंड वर्ड्स आ रहा है एम्पेरिकल स्टडी होती है। कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में हमेशा एम्पेरिकल स्टडी होती है। एम्पेरिकल इट मीन्स जो एक्सपीरियंस या एक्सपेरिमेंट से ही वर्ड्स निकला हुआ है।
इसमें जो भी चीज़ होती है उसका चीज़ का एक्सपीरियंस लिया जाता है कि ये सच में ये कुछ हो रहा है। जैसे मान लो कि इंडिया में वोट का अधिकार दिया जाता है, ठीक है ना, एटीन ईयर के अबव जो वोट का अधिकार दिया जाता है, तो एक्सपीरियंस होता है, देखा जाता है, कंपैरेटिव का स्टूडेंट देखेगा, एक्सपीरियंस करेगा, ऑब्जर्वेशन करेगा, फिर उसका कंक्लूजन निकालेगा कि सचमुच में ही जो इंडियन के सभी सिटीजन है अपने की वो अपनी वोट को सही तरह कास्ट कर पाते हैं या नहीं। अगर नहीं कर पाते तो उसका रीज़न क्या है, ठीक है, कौन कौन से रीज़न वगैरह है, उसे कहते हैं एम्पेरिकल स्टडी करना। It means ये दोनों पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है COMPARATIVE POLITICS में। जो COMPARATIVE POLITICS होती है वो हमेशा ही analytical study and empirical study पर डिपेंडेंट होती है। नेक्स्ट COMPARATIVE POLITICS, ये आपकी बुक का ही नाम है। तो कंपैरेटिव होता है कि दो चीज़ों का सेम जो दो चीज़ें होती हैं उनकी जो तुलना करनी होती है। तो पॉलिटिक्स में क्या होता है, मान लो कि ये सारी बुक जो है यूके और यूएसए से रिलेटेड वगैरह है, उनकी दो चीज़ों की तुलना करेंगे। जैसे एग्जीक्यूटिव की होगी, एग्जीक्यूटिव कौन होता है, जो कार्यसाधक मुखी होता है। तो जो यूएसए है, यूएसए में जो कार्यसाधक मुखी है वो राष्ट्रपति है। तो यूके में जो कहने के लिए जो है वो बादशाह है, ठीक है। तो वो कंपैरेटिव स्टूडेंट जो है वो देखेगा कि यूएसए का जो राष्ट्रपति और जो यूके का बादशाह है वो रियलिटी में कितनी पावर यूज़ करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन दोनों में दिया गया होगा कि ये अपनी पावर सारी यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन हम जब चैप्टर रीड आउट करेंगे तो हम ये चीज़ हम फाइंड आउट करेंगे कि जो यूएसए का एग्जीक्यूटिव है वो रियलिटी में सारी पावर यूज़ करता है, लेकिन यूके का जो बादशाह है, जो कासादिक मुखी है, वो अपनी पावर जो है बिल्कुल भी यूज़ नहीं करता, वो कहने के लिए है, ठीक है। उसकी सारी पावर जो एक्चुअली प्राइम मिनिस्टर ही यूज़ करता है। तो वो कैसे फाइंड आउट होगा, जब वो जब कंपैरेटिव का स्टूडेंट जो है उस चीज़ की दोनों देशों के सेम सिस्टम को लेकर स्टडी करेगा। नेक्स्ट है स्टडी ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर होता है कि बुनियादी ढांचे जो होते हैं पॉलिटिक्स में, ठीक में, कि वो कैसे अफेक्ट करते हैं पॉलिटिक्स को। ये नहीं कि कि चलो पॉलिटिकल पार्टीज है, उन्होंने इलेक्शन जो है इलेक्ट कर ली है, मेजोरिटी ले ली और सरकार बना ली, चलो कोई उसे दूसरा का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। कोई भी जो पॉलिटिक्स होती है किसी देश की, उसमें जो रेस है, कास्ट है, रिलीजन है, लैंग्वेज है, पार्टीज है, ये चीज़ें भी किसी न किसी तरह अफेक्ट करती है, उसे बोलते हैं स्टडी ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। नेक्स्ट है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल स्ट्रक्चर, औपचारिक कह लो या रस्मी और गैर रस्मी भी जो चीज़ें हैं वो पॉलिटिक्स को अफेक्ट करती है। रस्मी तो हो जाती हैं जैसे गवर्नमेंट से रिलेटेड होती है, सरकारी होती है, लेजिस्लेचर होगी, एग्जीक्यूटिव हो गया, जुडिशरी वगैरह, ये तो होती ही होती है, ठीक है, पॉलिटिक्स में। लेकिन जो इनफॉर्मल होती है जैसे पॉलिटिकल पार्टीज होगी, ग्रुप्स हो गए, कास्ट, क्रीड, जो भी लैंग्वेज हो गया, रिलीजन, इनफॉर्मल, ये भी किसी न किसी तरह पॉलिटिक्स को अफेक्ट करती है। आपको पता होगा खास करके तो इंडिया में कास्ट, क्रीड, जो रिलीजन से रिलेटेड भी पार्टीज बनी होती है। नेक्स्ट है डेवलपिंग सोसाइटीज। डेवलपिंग सोसाइटी कहते हैं विकासशील देश, जो अभी देश तरक्की कर रहे हैं, पूरी तरह प्रगति नहीं हुई उनकी, जैसे अमेरिका की है, इंग्लैंड की है, जापान की है, ठीक है। लेकिन अभी ये जो डेवलपिंग है, आईएनजी लगाना, अभी ये तरक्की कर रहे हैं, उसके लिए यूज़ किया है, जैसे बांग्लादेश, इराक, ईरान। ये वर्ड्स इसलिए आया है इसमें क्योंकि पहले जो अरस्तु के टाइम में, ठीक है, सिर्फ डेवलपमेंट कंट्री जो विकसित देश थे उनकी ही पॉलिटिक्स पर ध्यान दिया जाता है, उसी से रिलेटेड ही किताबें लिखी जाती थी। लेकिन बाद में जब देश आज़ाद हुए, बांग्लादेश, ईरान, इराक, अफगानिस्तान, बंग जो है इंडिया है, तो इनकी देश की राजनीति भी जो है पूरे विश्व में अफेक्ट करने लगी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, अगर आपने सही तरह कंपैरिजन करना है, COMPARATIVE POLITICS पढ़नी है, तो इन देशों की पॉलिटिक्स को भी स्टडी करना पड़ेगा, क्योंकि ये भी विश्व की राजनीति को अफेक्ट करती है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को अफेक्ट करती है। नेक्स्ट है इंटरडिसिप्लिनरी मेथड। इंटरडिसिप्लिनरी मेथड क्या होता है कि ये कहा जाता है जो COMPARATIVE POLITICS के जो विद्वान हैं, साइंटिस्ट हैं, जब मॉडर्न पॉलिटिक्स वाले हैं, ये कहते हैं कि सिर्फ एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर जहाँ जुडिशरी के दौरान ही जो काम नहीं होता राजनीति में, ये दूसरी जो ब्रांचेस होती है ना वो भी इसे अफेक्ट करती है। Sociology, economics, psychology, history, religion. Suppose करो फॉरेनर का स्टूडेंट आता है इंडिया में, वो इंडिया की पॉलिटिक्स को पढ़ता है, तो वो देखेगा कि इसमें जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है, ठीक है, ये इंक्लूड क्यों की है, इसमें जो है फंडामेंटल राइट्स है, जो उसमें जो प्रॉपर्टी का जो अधिकार है वो क्यों निकाल दिया। इस चीज़ को समझने के लिए फिर वो इंडिया की हिस्ट्री को स्टडी करेगा, उनकी इकोनॉमिक्स देखेगा, साइकोलॉजी को देखेगा, रिलीजन को देखेगा, इन सारी चीज़ों को समझेगा, फिर सही तरह अच्छी तरह वो इंडियन की पॉलिटिक्स को समझ पाएगा।
एक ही चीज़ को पढ़कर वो पूरी तरह इंडियन की पॉलिटिक्स को स्टडी नहीं कर सकता, नहीं समझ सकता। इसलिए जब कंपैरिजन का, COMPARATIVE POLITICS का जो स्टूडेंट है इस चीज़ की स्टडी करेगा, किसी भी देश की पॉलिटिक्स को स्टडी करेगा, तो इस ब्रांचेस को भी स्टडी उसे करनी पड़ेगी, फिर सही तरह जो नतीजे निकल पड़े आएँगे। नेक्स्ट है value free study. Value free study क्या है कि जब जो जो ट्रेडिशनल साइंटिस्ट थे ना, वो हमेशा ही एक नॉर्मेटिव एस्पेक्ट अपनाते थे, आदर्शवादी विचारधारा अपनाते थे कि राजा ऐसा होना चाहिए, ठीक है, तो डेमोक्रेसी प्रणाली ही जो सिस्टम है वो ही अच्छी है, तो राजा के पास ही सारी पावर्स होनी चाहिए। वो वैल्यू के बेस पर थे, मॉरल जैसे कह लो, मॉरल वैल्यूज़ वगैरह कह लो, उस पर बेसिस थी उनकी सारी राजनीति वगैरह। बट आज के समय में मॉडर्न जो साइंटिस्ट है वो इस चीज़ को बिलीव नहीं करते कि आपकी बुक्स में चाहे जो मर्जी लिखा हो, आपके कॉन्स्टिट्यूशन में जो मर्जी लिखा हो, लेकिन हम प्रैक्टिकल देखेंगे कि सचमुच में रियलिटी में प्रैक्टिकल में ये चीज़ें आपके देश में हो रही है या नहीं, ठीक है। कि comparative politics is the study of politics, political reality, that's why moral values have no place in it, ठीक है। तो फिर इसलिए ही जो कहा जाता है कि जो कंपैरेटिव की पॉलिटिक्स है, ठीक है, वो वैल्यू फ्री स्टडी है, वो नॉर्मेटिव एस्पेक्ट को नहीं अपनाते, वो मॉरल वैल्यूज़ को नहीं अपनाते, वो जो थ्योरी है आज के प्रैक्टिकल समय में लगती है उस चीज़ को प्रेफरेंस देंगे। नेक्स्ट है horizontal and vertical study. Horizontal होते हैं जो ट्रेडिशनल पॉइंट्स जो साइंटिस्ट थे वो कहते थे कि सभी जो ऑर्गन्स है ना गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट के जस्ट, ठीक है, लेजिस्लेचर हो गया, एग्जीक्यूटिव हो गया, जुडिशरी हो गया, इनकी पावर सेम होती है, ठीक है, उनकी पावर सेम होती है। बट जो मॉडर्न साइंटिस्ट है वो कहते हैं नहीं नहीं, पॉलिटिकल साइंस जो है, पॉलिटिक्स है, वो वर्टिकल में चलती है। पहले सेंटर के पावर, सेंटर के नीचे स्टेट के गवर्नमेंट होगी, स्टेट के नीचे डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट के नीचे कह लो विलेज की, ठीक है। ऐसे जो है पॉलिटिक्स काम करती है, ना कि ऐसे पावर काम करती है। वो इस चीज़ पर बिलीव करते हैं, इसे ही कहा जाता है हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, ठीक है। नेक्स्ट है पॉलिटिकल कल्चर। जी आपने बी ए फोर्थ सेम में भी पढ़ा था कि पॉलिटिकल कल्चर जो सोशलाइजेशन क्या होता है, फिर जहाँ पर समझा रही हूँ। पॉलिटिकल कल्चर होता है कि उस देश के लोगों का बिलीफ्स, वैल्यूज़ जो पॉलिटिक्स में क्या है। मान लो कि यूएसए का स्टूडेंट है, ठीक है, उनके पॉलिटिक्स को लेके बिलीफ्स वैल्यूज़ अलग होंगे। लेकिन अगर मेरे इंडिया का स्टूडेंट है, उनके पॉलिटिकल कल्चर को लेके बिलीफ्स वैल्यूज़ अलग होंगे। ठीक है, वो धर्म को देखेगा, आर्थिक स्थिति को देखेगा, अपनी पुरानी समाज की परंपराएँ, रस्म रिवाज को देखेगा, इस चीज़ को ध्यान में रखकर किसी राजनीति में आएगा और उस पॉलिटिकल पार्टी को, उस विचारधारा को, उस मैनिफेस्टो को वो वोट कास्ट करेगा। उसे कहते हैं पॉलिटिकल कल्चर। इसी तरह ही आता है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। पॉलिटिकल सोशलाइजेशन इसमें एक बड़ा कदम है। मान लो कि आपके जो ग्रैंड पेरेंट्स थे, ठीक है, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी में बिलीव करते थे, कांग्रेस को या बीजेपी को। उसके बाद आपके फादर साहब भी उसी चीज़ को फॉलो करने लगे, देन आफ्टर आपने भी उसी चीज़ पार्टी को ही अपनाया, ठीक है। ये हो जाता है पॉलिटिकल सोशलाइजेशन कि जनरेशन टू जनरेशन जो है वो एक ही पार्टी को, एक ही विचारधारा को फॉलो करते आ रहे हैं, उसे कहते हैं पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। हो सकता है उसमें फैमिली का, एजुकेशन का, मीडिया का ये भी इफेक्ट पड़ता होगा। तो हो सकता है टाइम टू टाइम आने वाले समय में कुछ विचारधाराएँ चेंज भी हो जाती है। नेक्स्ट है ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी कहा किसे कहा जाता है? नॉन इलेक्टिव गवर्नमेंट। एक तो होते हैं ना इलेक्टेड गवर्नमेंट, जो राजनीति पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा सरकारें बनाते हैं। एक होते हैं नॉन इलेक्टिव गवर्नमेंट, जिसे एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, जिसे डीसी या एस एसपी कह लो, जितना भी दफ्तर में काम करता है, ठीक है, ऑफिस में काम करने वाले होते हैं, उस सभी को ब्यूरोक्रेसी कहा जाता है। तो ये ब्यूरोक्रेसी भी एक्चुअल में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है पॉलिटिक्स में, ठीक है। अगर वो ईमानदार होगी तो उनकी पॉलिटिकल जो है, उनकी जो नीतियां हैं, रूल रेगुलेशन बनाए हुए हैं, पॉलिसी बनाई हुई हैं, बहुत ईमानदारी से चलेगा काम, करप्शन कम होगा। लेकिन ब्यूरोक्रेसी अगर सुस्त है, भ्रष्टाचार है, करप्टेड है, तो वो नेता चाहे जो मर्जी कर ले तो वो काम सही तरह नहीं चल पाएगा। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फर्स्ट चैप्टर का जो है, पहले हम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर करेंगे और देन आफ्टर हम लॉन्ग जो क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। चैनल में फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम नेक्स्ट जो है इंग्लिश मीडियम में वीडियो सारे अपलोड करने जा रहे हैं। थैंक्स बेटा।